नमस्ती वेलकम बेक टो माई चैनल इस वीडियो माँ आप देखेंगे बहुती सुन्दर से नेक की दिजाइन का टूटोरियल इस डिजाइन के लिए हमने ये फैब्रिक का पीस लिया है जिसमें चौड़ाई तरह सिंच की है और लंबाई इस तरह से 21 सिंच की है सौरी और यह थोड़ा गैप दबते उए इस तरह से हम एक और टक्स लेंगे, आगे एक और, अुर, अ इस तरह से हम एए तीन हो टक्स की सिलाई लेली है और उसके बाद में यहाँ पर थोड़ा गैप लगवर टूफाी इंच का ड़ लेते हुए आगे यह इन-्स तेम टक्स के तोक्स किसपड़लिहं है किस तरह से हमने सारी पैस पर यह स्टिश कर लिया है और इन्हें एक ही δ Current में झालना है हवा पर देखे इस तरह से हमने एक ही directeur मं में आयरन से सपकति कर दिया है अभी उसके बाद में इसे हमें हमारी कुर्ति की राइट साइड में प्लेस करना है इसके लिए हमने ये तीनों और से आरन से यहाँ पर पट्टी को फोल्ट किया है और अभी यहाँ कुर्ति के इस राइट साइड में इसको सेंटर से सेंटर लेकर जो यहाँ पर इसको फोल्ड किया है वहाँ पर सिलाई लेंगे इस तरह से कुट्टी की राइड साइड में यह पीस बहुत एजिली हमने यहाँ पर अटेश करना है उसके बाद में हम एक स्ट्रिप लेंगे यहाँ इसके नीचे हमने कैन्वास अटेश किया हुआ है और दोनों साइड से कपड़ा फोल्ड करके इसके उपर सिलाई ली है इसका एक हिसा नीचे से हमने यहाँ पर फोल्ड रही किया है यह हम बाद में फोल्ड करेंगे और यहाँ इसकी सेंटर में एक लेस अटेश करनी है इस तरह से तो यहाँ पर इस लेस के उपर हम सेलाई लेंगे। इस स्ट्रिप की चौड़ाई लगबग 0.75 इंच की है। इस तरह से हमारी लेस अटेच हो गई है। अब नीचे का जो हिस्सा है यहाँ पर हम इस पट्टी को फोल्ड करके इसके उपर सिलाई लेंगे। इसके बाद इस पट्टी को हमें सेंटर पी यहाँ पर प्लेस करना है। तो लगबग 3.5 इंच का यानी 3.5 इंच का यहाँ पर लंबाई में है। तो हम 3 इंच पर माक करते हैं पॉट्ने के हमारा तो हम 3 इंच पी मतलब आधा 1 इक इंच थोड़ा ऊपर लेंगे इस पट्टी को और इस तरह से यहाँ पर इस पट्टी को अटेच करना है। दोनों साइड में हम सिलाई लेकी इसी लॉक करेंगे। एसरी पट्टैच हो जाने के बाद अभी हमें इक की हो और इस तरह से हमने यहाँ पर बट्ट ने की टी ँतेच करेंगे। और हमारी ये पूरी नेक के डिजाइन बनके रड़ी है बहुती सिंपल है पर बहुत सुन्दर लुकाता है इसका पहनने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए कुछ सवाल है तो कमेंट कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए आगया और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच